So hello and welcome back to my channel Black Window family guys. Guys Black Window channel में आपको बहुत बहुत स्वागत है। भाई लोग आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा, अगर आपके पास भी redmi note 8 pro का डिवाइस है ना, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना, क्योंकि आज का इस वीडियो में बताऊंगा कि आपका redmi note 8 pro में क्या DPI और क्या HUD senstivity setting रखना है। और इसमें बताए गए सभी टॉपिक्स मतलब सभी स्टेप्स बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट है, तो कहीं भी स्किप मत करना। अगर आप किसी भी स्टेप को मिस करते हो तो आपका ऑटो हेडशॉट वाला सेटिंग नहीं रख पाओगे और फिर आपका सेटिंग ख़राब हो जाएगा, फिर आप लोग कमेंट करके बोलोगे। इसलिए उससे अच्छा कि एक ही वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देख लो, ठीक है। तो इस वीडियो में बताऊंगा जो जो सेटिंग वही सब रखना, अपने से ज़्यादा कुछ नहीं करना, ना ही कम करना, ठीक है। मतलब जैसे जैसे मैं बताऊंगा वही वही सेटिंग आपको भी अप्लाई कर। और अगर आपने इस सेटिंग को सेम टू सेम जैसे मैं बताऊंगा अगर कर लिया ना भाई लोग, एकदम ऑटो हेडशॉट लगेंगे, बिल्कुल हेड पे जाके चिपक जाएगी, बिल्कुल मूवमेंट भी बहुत ही फास्ट हो जाएगा। ऐसा मैं कस्टम HUD भी बताऊंगा, ठीक है। और ये वीडियो मैं ob26 का जो अपडेट है उसके बाद बना रहा हूँ, तो गाइज बहुत ही लेटेस्ट वीडियो, तो शुरू से लेकर अंत तक देखना, सभी स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं हर बार बता रहा हूँ। और ज़्यादा आप लेट नहीं करते और चलते अपना गेम पे।
सो भाई लोग जैसे कि मैं अपना गेम को ओपन कर लिया, और भाई लोग एक बात मैं बता देना चाहता हूँ आगे बढ़ने से पहले कि आपके पास ये मैटर नहीं करता कि आपके पास चार जी बी रैम का डिवाइस हो या फिर छः जी बी या फिर आठ जी बी, आपका पूरा जो डिवाइस का परफॉर्मेंस है वो पूरा प्रोसेसर पे डिपेंड होता है, जो कि redmi note 8 pro में एक अच्छा प्रोसेसर दिया हुआ है, जो कि हेलियो जी नाइन्टी टी का प्रोसेसर है, जो कि गेमिंग प्रोसेसर है और एक अच्छा प्रोसेसर माना जाता है। तो ज़्यादा बात नहीं करते और चलते हैं अपना सेंसिटिविटी सेटिंग के तरफ, क्योंकि गाइस सेंसिटिविटी सेटिंग बहुत मैटर करता है आपको ऑटो हेडशॉट मारने के लिए और मूवमेंट फास्ट करने के लिए। आपका गेम का जो सेंसिटिविटी सेटिंग है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो यहाँ पे हम सिंपली से ओपन कर लेते हैं अपना <coughs> सेंसिटिविटी सेटिंग और बताते हैं क्या सेंसिटिविटी रखना है। यहाँ पे देख सकते हो सभी को मैंने जीरो करके रखा है। तो आपको सबसे पहले जनरल बता देता हूँ कि कितना रखना है। सो गाइस जनरल बिना सोचे आपको हंड्रेड कर देना है, नो डाउट आपको एक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली और एक नंबर चलेगी, क्योंकि गाइस आप अगर जनरल को कम रखोगे तो आपका गाइस मूवमेंट में दिक्कत आएगी, इसलिए कभी भी आपको जनरल को कम नहीं करना है। किसी भी वीडियो में अगर देखते हो कि जनरल को कम रखता है तो आपको कभी भी कम नहीं रखना है redmi note 8 pro में, हमेशा आपको हंड्रेड कर देना है, ठीक है, क्योंकि इससे आपका मूवमेंट, इससे इस पर आपका मूवमेंट डिपेंड होता है और इससे आपका मूवमेंट फास्ट हुआ, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे रेड डॉट, तो रेड डॉट को आपको रख देना है नाइन्टी फाइव पे, ठीक है, नाइन्टी फाइव पे रखना है रेड डॉट। टू एक्स को हंड्रेड कर देना है और फोर एक्स को भी हंड्रेड कर देना है, क्योंकि गाइज ये सब थोड़ा बड़ा स्कोप होता है और जब खोलते हो तो इसका सेंसिटिविटी थोड़ी सी घट जाती है, और जब इसका सेंसिटिविटी आप बढ़ाओगे जब जब भी आपका इस थोड़ा ड्रैग स्पीड से होगा और ज, जल्दी से आपका जो हेड पे जाके गोली चिपक जाएगी और हेडशॉट लगेगा, ठीक है।
और यहाँ ए डब्ल्यू एम का बात करते हैं तो अगर आप स्नाइप करके चलाते हो A W M M eight two B, ठीक है, तो उस सिचुएशन में आप इसे फिफ्टी पे रखें, ठीक है, फिफ्टी पे एक नंबर चलेगी, ठीक है। अगर आप इसको ज़्यादा कर दोगे तो आपका सेंसिटिविटी ज़्यादा हो जाएगा और फिर थोड़ा सा हैंड का मूवमेंट आएगा और पूरा मतलब फिसल जाएगा जो स्कोप होता है, ठीक है। तो उसको फिफ्टी पे रखें, मतलब एग्जैक्ट आप जहाँ चाहोगे वहाँ पे आप मार सकते हो अगर फिफ्टी पे रखते हो तो। और फ्री लुक को फिफ्टी रखना, इसको भी, इसका भी वही कंडीशन है गाइस। अगर आप इसको ज़्यादा करके रखोगे तो फिसलते रहेगा आपका जो फ्री लुक है, इसलिए आपको इसको भी फिफ्टी पे रखना है, ठीक है। तो ये हो गया सेंसिटिविटी, जो कि बहुत ही मैटर करती है एक अच्छे हेडशॉट सेटिंग बनाने के लिए, ठीक है। तो ये मैं बता दिया। आप चलते अपना थोड़ा कंट्रोल सेटिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो जो है सभी को एनेबल कर लेना है। और गाइज अच्छा मूवमेंट के लिए गाइज एक अच्छा कस्टम एचयूडी होना बहुत ही ज़रूरी है। तो अच्छा मूवमेंट के लिए ये जो मैंने कस्टम एचयूडी बताया है गाइज, ये यहाँ पे देख सकते हो एक नंबर है भाई लोग। Redmi Note 8 Pro में आप इसका बहुत ही अच्छे से यूज़ कर पाओगे। और इसको अगर सेम टू सेम देख के आप कॉपी कर लो, जहाँ पे जैसे सभी को आप वैसे ही अरेंज कर लो, ठीक है, और थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो, एकदम एक नंबर आपका जो गेम प्ले हो जाएगा, मूवमेंट वगैरह सभी फास्ट। और ग्लूवल को मैं सजेस्ट करूँगा कि हमेशा आप यहीं पर रखें, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा स्पीड से आप सीटअप मार सकते हो। अगर आपको सीटअप मारने नहीं आता तो यहाँ से आप सीटअप सीख सकते हो अगर यहाँ पे ग्लूवल रखोगे, ठीक है। और अगर आप नया प्लेयर है तो ट्रांसपेरेंसी सबका हाई रखना, और अगर पुराना हो गए हो, एक्सपीरियंस आ गई है गेम खेलते खेलते, ट्रांसपेरेंसी को सभी का लो कर देना, ठीक है। तो अब यहाँ पे हो गया। अब गाइज थोड़ा सा इसका ग्राफिक सेटिंग बता देता हूँ, ठीक है, जो कि ग्राफिक भी थोड़ा अच्छा होना ज़रूरी है। और Redmi Note 8 Pro में कितना ग्राफिक रखना है, कैसे रखना है, सभी बता देता हूँ। क्योंकि गाइज एक अच्छा प्रोसेसर मिल जाता है नाइन्टी टी का, हेलियो जी नाइन्टी टी का, तो गाइज नो डाउट इसमें स्मूथ और स्टैंडर्ड कभी भी नहीं रखना, हमेशा अल्ट्रा पे रखना है, रिफ्रेश रेट हाई कर देना है, शेडो ऑन कर देना है। और यहाँ पे जो नया नया फिल्टर आया उसमें गाइज बता दूँ, ओशियन वाला एक नंबर मुझे लगा, ओशियन का जो एकदम काफ़ी मस्त सा उसका कलर सेचुरेशन है, तो हमेशा आप ओशियन में खेलना, बहुत ही मज़ा आता है खेलने में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रिफ्रेश रेट को हाई कर देना, नॉर्मल में नहीं रखना, नहीं तो आपको फ्रेम लैग, फ्रेम लैग और चिपकेगी गेम, ठीक है। आ, ये तो गाइज थोड़ा जनरल सेटिंग वगैरह में ग्राफिक बता दिया। अब थोड़ा गाइज डीपीआई, बहुत लोगों को डीपीआई भी यूज़ करना होता है, तो उसके लिए मैं डीपीआई भी बताया था, जो कि आगे आपको डीपीआई बताऊंगा।
सो भाई लोग आपको अपना डेवलपर सिस्टम पे आ जाना और वहाँ पे गाइज आपके पास redmi note 8 pro का अगर आपके पास छः जी बी वाला वेरिएंट है तो उसमें आप कितना डी पी I रखोगे, उसमें चार सौ बीस डी पी I रखना, मेनली उसमें थ्री सिक्सटी दिया हुआ रहता है। और अगर आपके पास आठ जी बी वाला रैम वाला डिवाइस है तो उसमें आप चार सौ साठ तक रखना, और इससे ज़्यादा कभी मत करना, ना ही कम करना, नहीं तो आपका पूरा गेम ख़राब, गेम तो ख़राब होगा एक गेम का सेटिंग, ऊपर से आपका मोबाइल भी बहुत ही हार्म हो जाएगा। इसलिए हमेशा आप डी पी I ज़्यादा लगा के मत खेलना, ठीक है। आप जितना बताया उतना में कोई दिक्कत नहीं आने वाला, उससे ज़्यादा कभी आप ट्राई मत करना। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, बाय गाइस। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, बाय।